स्टूडेंट्स, तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्माइल 3.0 का होमवर्क, है ना, कक्षा नौवीं विषय विज्ञान 28 जुलाई 2021 का स्माइल 3.0 का होमवर्क का सोल्यूशन। इसमें अध्याय हमको दिया है क्या हमारे आसपास पदार्थ शुद्ध है, और इसका टॉपिक है प्रभावी आसवन। तो इसका हम पूरा फुल सोल्यूशन देखने वाले हैं और साथ ही मैं आपको समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक ध्यान लगाकर समझिएगा। तो आप इस वीडियो के नीचे लाइक का बटन दिख रहा है, आप उसे अभी दबा दीजिए। चलिए अब हम वीडियो बिना किसी तरीके से यहाँ पर शुरू करते हैं। तो यहाँ पर छात्रों आपको समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए आपको सोल्यूशन तो कहीं से भी मिल ही जाता है, इसलिए आप समझने पे ज़्यादा महत्व दीजिएगा। तो बच्चों देखिए यहाँ पर हमें पहला क्वेश्चन अपना दिया है, हमें यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया है कि किस तरह के मिश्रणों को आसवन विधि से पृथक किया जाता है, है ना। वह कौन सा मिश्रण है जिसे हम आसवन विधि से पृथक कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों इसका आंसर हम देखते हैं, आसवन विधि द्वारा मुख्यतः द्रवों के मिश्रण को पृथक किया जाता है, है ना। मतलब कि कोई द्रव का मिश्रण होता है, हम उसे किस किससे पृथक करते हैं, आसवन विधि से हम पृथक करते हैं, ठीक है। दो द्रवों के दो द्रवों का जब मिश्रण होता है हम उसे आसवन विधि से पृथक करते हैं। दो द्रवों के क्वथनांक में अंतर अधिक होता है तो उनके मिश्रण को इस विधि से पृथक किया जाता है। क्वथनांक क्या होता है बच्चों, या हम आगे पढ़ने वाले हैं, आपको समझ में आ जाएगा क्वथनांक किसे कहते हैं। आसवन विधि में किसी द्रव्य को बाष्पित कर किसी दूसरे स्थान पर इकट्ठा करके ठंडा करने के विशिष्ट द्रव पृथक प्राप्त कर लिया जाता है, है ना। हम करते क्या है, देखिए किसी द्रव को हम बाष्पित यानी कि उबाल देते हैं। उबाल दे उबालने पर क्या होता है, दूसरे स्थान पर जो है ना, उबालने पर क्या होता है, वे ठंड ठंडा बन जाता है, तो हम उसे विशिष्ट द्रव पृथक करके हम प्राप्त कर लेते हैं। तो ये आपका आंसर हो जाएगा पहले क्वेश्चन का। अब देखिए बच्चों हमारा सेकंड क्वेश्चन हमें दिया है क्वथनांक किसे कहते हैं। हम पढ़ने वाले हैं कि क्वथनांक किसे कहते हैं। तो आइए हम समझते हैं क्वथनांक किसे कहते हैं। तो देखिए बच्चों रसायन विज्ञान या फिर विज्ञान में द्रव्य के किसी दिए हुए नियत मान के लिए, है ना, दाब के किसी दिए हुए नियत मान के लिए वह नियत ताप जिस पर कोई द्रव उबलकर द्रव अवस्था से बाष्प अवस्था में परिणत हो जाए, वह नियत ताप क्या कहलाता है, द्रव का क्वथनांक कहलाता है। मतलब कि आपका सिंपल सा मतलब यह है कि वह गर्मी या फिर वह ताप, वह ताप जिस पर कोई द्रव, जिस पर कोई द्रव यानी कि द्रव हम किसे कहते हैं, तरल पदार्थ, जैसे कि पानी हो गया, पेट्रोल हो गया, कुछ भी हो गया, है ना। कोई द्रव, हाँ, बेताप जिस पर कोई द्रव द्रव अवस्था पे कोई द्रव उबल कर, है ना, कोई द्रव उबल कर द्रव अवस्था से बाष्प अवस्था या फिर भाप अवस्था में परिवर्तित हो जाए, जैसे कि जल को यदि हम इतना ताप पर उबाले कि वे जल द्रव अवस्था से बदलकर वे भाप में परिवर्तित हो जाए, किसमें, भाप में परिवर्तित हो जाए, तो हम इस ताप को क्या कहते हैं, हम इस ताप को कहते हैं क्वथनांक कहते हैं। तो ये आपका है, ठीक है। अर्थात बेस्थिर ताप जिस पर क्वथन होता है क्वथनांक कहलाता है। ये छोटी सी परिभाषा है, ठीक है, है ना। मतलब कि बेताप जिस पर कोई द्रव जो है उबल कर, द्रव उबल कर किस पर, द्रव उबल कर बाष्प या फिर भाप में परिवर्तित हो जाए, हम उससे उस ताप को क्या कहते हैं, हम उस ताप को कहते हैं क्वथनांक कहते हैं। इस बात को आपको याद रखना है, आगे आपको काम पड़ेगी, ठीक है बच्चों। अब देखिए हमारा तीसरा क्वेश्चन हमें दिया है कि क्रिस्टलीकरण की तकनीक के दो अनुप्रयोग लिखिए। जो क्रिस्टलीकरण है उसकी जो टेक्निक होती है हमें उसके दो अनुप्रयोग या फिर उपयोग लिखना है, कहाँ कहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। तो देखिए बच्चों इसका अनुप्रयोग लिखते हैं। तो देखिए बच्चों पहला इसका उपयोग किया जाता है समुद्री जल से प्राप्त नमक को शुद्ध करने में। आप, आप ज, आप घर में जो भी नमक खाते हो, जो भी नमक का आप सेवन करते हो, वो जो नमक प्राप्त होता है सबसे पहले समुद्र में प्राप्त होता है, तो वो शुद्ध नहीं होता है, अशुद्ध होता है। उसमें बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, कई सारे उसमें फंक्शंस होते हैं, तो उसको सबसे पहले हम शुद्ध करते हैं। तो शुद्ध करने में किसका प्रयोग होता है, क्रिस्टलीकरण का प्रयोग होता है। और दूसरा इसका प्रयोग होता है अशुद्ध नमूने से फिटकरी को पृथक करने में, ठीक है बच्चों। ये आपका तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो गया है। अब हम देखते हैं अपना चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन हमें दिया है जल और एसीटोन के मिश्रण में कौन सा पदार्थ पहले पृथक होगा। तो इसका आंसर आएगा आपका जल और एसीटोन के मिश्रण में से एसीटोन पहले पृथक होगा, क्योंकि क्योंकि जो एसीटोन होता है अधिक बाष्पशील होता है, यानी कि जो एसीटोन है सबसे पहले भाप में बदल लाता है। भाप में बदल लाने के कारण जो एसीटोन है सबसे पहले हमें प्राप्त हो जाता है, और जो उसका है ना जो जल है वह नीचे बैठा रह जाता है, जल कहाँ नीचे बैठा रह जाता है, और जो भाप है ना जो एसीटोन है वह ऊपर उड़ जाता है, इसलिए हमें एसीटोन पहले प्राप्त हो जाता है। तो इसका चौथे क्वेश्चन का आंसर हो गया। उम्मीद है आप सभी को समझ में भी आ रहा होगा।
डियर स्टूडेंट, स्टडी करते वक्त आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट आता है तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि FILO APP लेकर आ चुका है एक ऐसा फीचर जिसके माध्यम से आप किसी भी क्वेश्चन का तुरंत सोल्यूशन पा सकते हैं। फिर चाहे वो क्वेश्चन आप किसी भी क्लास का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, आपको उसका तुरंत सोल्यूशन मिलेगा। आपको नहीं करना है, आपका क्वेश्चन यदि ऑन पेपर है तो आप उसका फ़ोटो खींचकर नेक्स्ट पर कर दीजिए, और या फिर आप उस क्वेश्चन को टाइप करके भी नेक्स्ट पर क्लिक कर सकते हैं। आप सिंपली अपना यहाँ क्वेश्चन लिखिए, जो भी है। क्वेश्चन लिखने के बाद आप ये सब ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। एक्सपर्ट्स तुरंत लाइव आकर विद इन सिक्सटी सेकेंड्स में आपका आंसर देंगे। जी सर नमस्ते, जो अपना इंटरनेट है उसका निर्माण किसने किया?
अमेरिका की एक संस्था थी वही मुझे मतलब पूरा नाम तो याद नहीं डीओडी करके थी।
Sixty nine.
Thank you sir. Description में दी हुई लिंक से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो जाइए और डाउनलोड कीजिए।
बच्चों देखिए हमारा यहाँ पर पांचवा आखिरी क्वेश्चन है, आसवन विधि से पदार्थों को पृथक करने के लिए किन बातों को होना आवश्यक है, है ना। जब हम आसवन विधि से पदार्थों को पृथक करते हैं यानी कि अलग-अलग करते हैं तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, हमें किन नियमों का पालन करना चाहिए। तो देखिए बच्चों इसका आंसर हम देखते हैं। देखिए भाप आसवन द्वारा, भाप आसवन द्वारा यानी कि जो आसवन विधि है, है ना, जिसमें से भाप अलग हो जाती है और जो पदार्थ है शेष बच जाता है, उस विधि द्वारा हमें सफलतापूर्वक अलग होने के लिए एक यौगिक को तीन शर्तों का पूरा करना चाहिए, है ना। इन तीन निम्नलिखित शर्तों को पूरा करना चाहिए, फिर हमें इन तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो देखो बच्चों पहला क्या है, यह उबलते पानी में स्थिर और अपेक्षाकृत अघुलनशील होना चाहिए। मतलब कि देखिए जो यौगिक है वे पानी में घुलना नहीं चाहिए, उसके अंदर मिलना नहीं चाहिए, वे पानी में अघुलनशील होना चाहिए और उबलते पानी में बाष्प का दबाव होना चाहिए, है ना, जो कि वन के पी ए वातावरण के क्रम का हो। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हमने आपकी जो स्माइल 3.0 का होमवर्क है 29 जुलाई 2021 का अच्छे से समझ लिया है। उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो वीडियो के लिए नीचे जो लाइक का बटन दिख रहा है आप उसे अभी दबा दीजिए और साथ ही चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो आपके लिए स्माइल 3.0 का होमवर्क जो है सबसे पहले हम हमारे चैनल पर उपलब्ध कराते हैं ताकि आप सभी बच्चों की हेल्प हो सके। साथ ही में आप अपने फ्रेंड को ज़रूर शेयर करिए ताकि हमारी भी थोड़ी रीच बढ़ सके। तो उम्मीद है आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।